हेलो, नमस्कार दोस्तों, हमारी आज की कहानी भारतवर्ष में जन्मे महाराज शिवी की है। इस पौराणिक कहानी को पूरा ज़रूर सुने। इस कहानी को सुनने के बाद पता चलेगा कि ऐसा परोपकारी राजा और कोई नहीं था। तो चलिए अब हम कहानी शुरू करते हैं। पुरुवंश में जन्मे उसी नर देश के राजा शिवी बड़े ही परोपकारी और धर्मात्मा थे। जो भी याचक उनके द्वार पर जाता था, कभी खाली हाथ नहीं लौटता था। प्राणी मात्र के प्रति राजा शिवी का बड़ा स्नेह था। अतः उनके राज्य में हमेशा सुख, शांति और स्नेह का वातावरण बना रहता था। राजा शिवी हमेशा ईश्वर की भक्ति में लीन रहते थे। राजा शिवी को परोपकारशीलता और त्याग वृत्ति के चर्चे स्वर्गलोक तक प्रसिद्ध थे। देवताओं के मुख से राजा शिवी की इस प्रसिद्धि के बारे में सुनकर इंद्र और अग्नि को विश्वास नहीं हुआ। अतः उन्होंने उसी नरेश की परीक्षा करने की ठानी और एक युक्ति निकाली। अग्निदेव ने कबूतर का रूप धारण किया और इंद्रदेव ने एक बाज का रूप धारण किया। दोनों उड़ते उड़ते राजा शिवी के राज्य में पहुँचे। उस समय राजा शिवी एक धार्मिक यज्ञ का अनुष्ठान कर रहे थे। कबूतर उड़ते उड़ते आर्तनाद करता हुआ राजा शिवी की गोद में आ गिरा और मनुष्य की भाषा में बोला, राजन, मैं आपकी शरण आया हूँ, मेरी रक्षा कीजिए। थोड़ी ही देर में कबूतर के पीछे पीछे बाज भी वहाँ आ पहुँचा और बोला, राजन, निसंदेह आप धर्मात्मा और परोपकारी राजा हैं। आप कृतघ्न को धन से, झूठ को सत्य से, निर्दयी को क्षमा से और क्रूर को साधुता से जीत लेते हैं। इसलिए आपका कोई शत्रु नहीं है और आप अजात शत्रु नाम से प्रसिद्ध हैं। आप अपकार करने वाले को भी उपकार करते हैं। आप दोष खोजने वाले में भी गुण खोजते हैं। ऐसे महान होकर आप यह क्या कर रहे हैं? मैं भूख से व्याकुल होकर भोजन की तलाश में भटक रहा था, तभी संजोग से मुझे यह पंछी मिला और आप इसे शरण दे रहे हैं। आप अधर्म कर रहे हैं। कृपा करके यह कबूतर मुझे दे दीजिए, यह मेरा भोजन है। इतने में कबूतर बोला, शरणार्थी की प्राण रक्षा करना आपका धर्म है, अतः आप इस बाज की बात मत मानिए, यह दुष्ट बाज मुझे मार डालेगा। दोनों की बात सुनकर राजा शिवी बाज से बोले, हे बाज, यह कबूतर तुम्हारे भय से भयभीत होकर मेरी शरण आया है, अतः यह मेरा शरणार्थी है। मैं अपनी शरण आए शरणार्थी का त्याग कैसे कर सकता हूँ? जो मनुष्य भय, लोभ, ईर्ष्या, लज्जा या द्वेष से शरणागत की रक्षा नहीं करते या उसे त्याग देते हैं, सज्जन लोग उनकी निंदा करते हैं और उनको ब्रह्महत्या के समान पाप लगता है। जैसे हमें अपने प्राण प्यारे हैं, वैसे ही सभी जीव को अपने प्राण प्यारे होते हैं। समर्थ और बुद्धिमान मनुष्य को चाहिए कि असमर्थ व मृत्यु भय से भयभीत जीवों की रक्षा करे। अतः हे बाज, मृत्यु के भय से भयभीत यह कबूतर मैं तुझे नहीं दे सकता। इसके बदले तुम जो चाहो खाने के लिए मांग सकते हो, मैं तुम्हें अभी वस्तु दे देने को तैयार हूँ।
तब बाज बोला, हे राजन, मैं भूख से पीड़ित हूँ। आप तो जानते ही हैं, भोजन से ही जीव उत्पन्न होता है और बढ़ता है। यदि मैं भूख से मरता हूँ तो मेरे बच्चे भी मर जाएँगे। आपके एक कबूतर को बचाने से कई जीवों के प्राण जाने की संभावना है। हे राजन, आप ऐसे कैसे धर्म का अनुसरण कर रहे हैं जो अधर्म को जन्म देने वाला है? बुद्धिमान मनुष्य उसी धर्म का अनुसरण करते हैं जो दूसरे धर्म का हनन न करे। आप अपने विवेक के तराजू से तोलिए और जो धर्म आपको अभीष्ट हो वह मुझे बताइए। राजा शिवी बोले, हे बाज, भय से व्याकुल हुए शरणार्थी की रक्षा करने से बढ़कर कोई धर्म नहीं है। जो मनुष्य दया और करुणा से द्रवित होकर जीवों को अभयदान देता है, वह देह के छूटने पर सभी प्रकार के भय से मुक्त हो जाता है। धन, वस्त्र, गौ और बड़े बड़े यज्ञों का फल यथा समय नष्ट हो जाता है, किंतु भयाकुल प्राणी को दिया अभयदान कभी नष्ट नहीं होता। अतः मैं अपने संपूर्ण राज्य और इस देह का त्याग कर सकता हूँ, परंतु इस भयाकुल पक्षी को नहीं छोड़ सकता। हे बाज, तुझे आहार ही अभीष्ट है, सो जो चाहो सो आहार के लिए मांग लो। बाज बोला, हे राजन, प्रकृति के विधान के अनुसार कबूतर ही हमारा आहार है, अतः आप इसे त्याग दीजिए। राजा बोला, हे बाज, मैं भी विधि के विधान के विपरीत नहीं जाता। शास्त्र कहता है, दया धर्म का मूल है, परोपकार पुण्य है और दूसरों का पीड़ा देना पाप है। अतएव तुम सो जो चाहो सो दे सकता हूँ, परंतु ये कबूतर नहीं दे सकता। तब बाज बोला, ठीक है राजन, यदि आपको इस कबूतर के प्रति इतना ही प्रेम है तो मुझे ठीक इसके बराबर तोलकर अपना मांस दे दीजिए, जिससे मैं अपनी क्षुधा शांत कर सकूँ। मुझे इससे अधिक और कुछ नहीं चाहिए। प्रसन्न होकर राजा शिवी बोले, हे बाज, तुम जितना चाहो उतना मांस मैं देने को तैयार हूँ। यदि यह क्षणभंगुर देह धर्म के काम न आ सके तो इसका होना व्यर्थ है। यह कहकर राजा ने तराजू मंगवाया और उसके एक पलड़े में कबूतर को बैठा दिया और दूसरे पलड़े में वह अपना मांस काट कर रखने लगे, लेकिन कबूतर का पलड़ा जहाँ का तहाँ ही रहा। तब अंत में राजा शिवी स्वयं उस पलड़े में बैठ गए और बोले, हे बाज, ये लो, मैं तुम्हारा आहार तुम्हारे सामने बैठा हूँ। इतने में आकाश से पुष्प वर्षा होने लगी, मृदंग बजने लगे। स्वयं भगवान अपने भक्त के इस अपूर्व त्याग को देखकर प्रसन्न हो रहे थे। यह देखकर राजा शिवी विस्मय में सोचने लगे कि इस सब का क्या कारण हो सकता है।
इतने में वह दोनों पंछी अंतर्ध्यान हो गए और अपने असली रूप में प्रकट हो गए। इंद्र ने कहा, हे राजन, आपके जैसा धर्मपरायण और त्यागी मैंने कभी नहीं देखा। मैं इंद्र हूँ जो बाज बना था और ये अग्निदेव हैं जो कबूतर बने थे। हम दोनों तुम्हारे त्याग की परीक्षा लेने आए थे। हे राजन, ऐसे मनुष्य विरले ही होते हैं जो दूसरों के उपकार के लिए अपने प्राणों का भी मोह न करे। ऐसा मनुष्य उस लोक को जाता है जहाँ से फिर लौटना नहीं पड़ता है। आपका पेट पालने के लिए तो पशु भी जीते हैं, किंतु अभिनंदनीय तो वही मनुष्य हैं जो दूसरों के हित के लिए जीते हैं। इतना कहकर इंद्र और अग्नि स्वर्ग को चले गए। राजा शिवी ने अपना यज्ञ पूरा किया और कई वर्षों तक पृथ्वी का राज्य भोगने के बाद परम पद को प्राप्त हुए। इस कहानी को पूरा सुनने के लिए धन्यवाद। इस तरह की और भी कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।